हेलो बच्चों, आज मैं आपको क्लास सेवेंथ जिसका सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स, इसकी वर्कशीट नंबर 17 समझाऊँगी, जिसकी डेट है मेरे पास ट्वेंटी सितंबर 2021 है यहाँ पर, ठीक है। तो आज की वर्कशीट में हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, एक्सपोनेंट एंड पावर, मतलब लॉज ऑफ एक्सपोनेंट आज हम यहाँ जानने वाले हैं। तो देखिए क्या है ये एक्सपोनेंट एंड पावर और लॉज ऑफ एक्सपोनेंट क्या चीज़ है। देखो यहाँ पर आपसे क्या कह रहे हैं, फर्स्ट में आपसे कह रहे हैं when base is same and exponent are different in product. जब बेस सेम हो और जो एक्सपोनेंट है वो अलग हो। अब सबसे पहली बात तो ये बेस और एक्सपोनेंट है क्या चीज़। देखो एक्सपोनेंट एंड पावर यूज कब होता है, जब हम एक ही नंबर को ना कई टाइम्स मल्टीप्लाई करते हैं। जैसे अगर मैं आपसे कहूँ कि two into two into two into two into two मुझको बताओ कि कितना होगा, तो आपने यहाँ पर टू लिखा कितने टाइम्स है, फाइव टाइम्स लिखा है ना, तो आप इसको ये भी लिख सकते हो टू की पावर फाइव। तो जो ये टू है ना ये आपका क्या है, बेस है, और जो ये फाइव है ना ये आपका क्या है, यहाँ पर एक्सपोनेंट है, ठीक है, जिसे हम पावर भी बोलते हैं। तो अब समझ में आ गया बेस और एक्सपोनेंट आपके पास क्या है। चलिए अब समझते हैं जो कंसेप्ट हमारे को यहाँ पर दे रखा है। तो आपसे यहाँ पर क्या कह रहे हैं, when base is same, जब बेस सेम हो लेकिन एक्सपोनेंट डिफरेंट हो, ठीक है, प्रोडक्ट के केस में मतलब मल्टीप्लाई के केस में एक एग्जाम्पल आपको दे रखा है। अगर आपको फोर की पावर टू इंटू फोर की पावर थ्री करना है, आप देख रहे हो दोनों के बेस सेम है और बीच में मल्टीप्लाई लगा है, पर जो ये एक्सपोनेंट है टू और थ्री ये अलग अलग है, तो कुछ नहीं होता, जो ये पार्ट्स हैं ये ऐड हो जाती है, टू प्लस थ्री हो जाती है और बेस एक बार लिख लेते हैं, तो फोर की पावर फाइव आपका आंसर आ जाएगा। तो जब भी आपके पास सेम बेस हो और बीच में मल्टीप्लाई लगाओ ना, तो जो वो पार्ट्स होती है ना वो ऐड हो जाती है। अब इसका उल्टा, जब भी आप पे बेस सेम हो, ठीक है, और बीच और बीच में डिवाइड लगाओ, मल्टीप्लाई की जगह क्या लगाओ, डिवाइड लगाओ, तो जो पार्ट्स होती है ना वो माइनस हो जाती है। तो थ्री की पावर फोर डिवाइडेड बाय थ्री की पावर टू हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा थ्री की पावर फोर माइनस टू, तो थ्री की पावर टू आ जाएगा आपका आंसर। क्लियर ना। तो दो कॉन्सेप्ट हमने यहाँ समझ लिए हैं, जब हमारे पास बेस सेम होता है और बीच में मल्टीप्लाई होता है तो पार्ट्स ऐड हो जाती है, और जब हमारे पास बेस सेम होता है और बीच में डिवाइड होता है तो पार्ट्स क्या होती है, माइनस हो जाती है, ठीक है। चलिए उसके बाद हम आगे देखते हैं, यहाँ पर ये रूल आपको बता दिया गया है, वही रूल निकल के आया है जो अभी हमने एग्जाम्पल से समझा है। अब कह रहे हैं यहाँ power of a power of a power rule, मतलब पावर के ऊपर जब पावर होती है, जैसे कि अगर मैं आपको एक एग्जाम्पल दूं, टू की पावर थ्री की पावर टू, मतलब टू की पावर थ्री है और उस पूरे की होल पावर टू है, तो इसे बोलते हैं पावर के ऊपर पावर। तो जब भी पावर के ऊपर पावर होती है ना तो वो हमेशा मल्टीप्लाई हो जाती है। तो थ्री टू जो कितना हो जाएगा, सिक्स। याद रखिएगा पावर को पावर से ही मल्टीप्लाई कीजिएगा, गलती से बेस के साथ मल्टीप्लाई मत कीजिएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। तो कितना आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा टू की पावर सिक्स। आप कोई सा भी एग्जाम्पल ले सकते हो। अब जब भी पावर के ऊपर पावर हो तो हमेशा मल्टीप्लाई करना है। नीचे आपको क्वेश्चंस कुछ दे रखे हैं, उसमें हम और अच्छे से इसे समझ लेंगे, ठीक है। फिर कह रहा है यहाँ पर power of a product rule.
प्रोडक्ट रूल मतलब अब यहाँ पता है क्या होगा, यहाँ पर पार तो सेम होंगी लेकिन जो बेस है नीचे का वो सेम नहीं होगा। जैसे कि अगर मैं एक एग्जांपल लूँ, यहाँ टू की पावर थ्री इंटू में थ्री की पावर थ्री, आप देख लो इन दोनों की एक्सपोनेंट तो सेम है, बेस तो सेम है, ये पार तो सेम है, लेकिन जो ये बेस है टू और थ्री ये अलग अलग है। तो कोई बात नहीं, आप टू और थ्री को एक साथ लिख दो और ये पार जो है एक्सपोनेंट है इसे एक बार लिख दो, तो थ्री टू जो कितना हो जाएगा सिक्स और सिक्स की पावर थ्री आपका आंसर आ जाएगा। इसका मतलब सिक्स को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करोगे तो इसका आंसर निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो जब आपके पास बेस सेम हो और पार अलग हो, जैसे अभी ऊपर दो केस के मल्टीप्लाई और डिवाइड का, तो एक में पार ऐड होती है एक में सब्ट्रैक्ट होती है। लेकिन जब आपके पास बेस अलग हो और पार सेम हो तो बेस को एक साथ लिखो और पार को एक ही बार लिख दो, ठीक है। उसके बाद यहाँ कह रहे हैं पार ऑफ फ्रैक्शन रूल, जैसे कि अगर आपके पास सेम वही कंसेप्ट है, टू की पावर फोर डिवाइडेड बाय थ्री की पावर फोर है, आप देख रहे हो सेम वही चीज़ है, यहाँ पर भी बेस अलग है लेकिन पार सेम है, तो कोई बात नहीं, आप इसको क्या करो एक साथ, अच्छा इसको मैंने पहले ही उस फॉर्म में लिख दिया है, देखो अगर आपको ये दे रखा है तो आप क्या करो, ये जो बेस है ना इसको एक बार लिख लो टू बाय थ्री और इसकी पार एक बार लगा दो थ्री, क्योंकि यहाँ पर पार सेम है और बेस अलग है, ठीक है। सेम वही मल्टीप्लाई वाला कंसेप्ट है जो अभी हम करके आए हैं, ठीक है। उसके बाद आपसे क्या कह रहा है, अगर किसी की भी पावर जीरो होती है ना तो उसका आंसर हमेशा वन होता है, फिर चाहिए किसी की भी हो, टेन की पावर जीरो भी वन कहलाएगा, ट्वेंटी की पावर जीरो भी वन कहलाएगा, इलेवन की पावर जीरो भी वन कहलाएगा, ट्वेंटी सेवन की पावर जीरो भी वन कहलाएगा और ट्वेल्व की पावर जीरो भी वन ही कहलाएगा। जिसकी भी पावर जीरो है वो हमेशा वन कहलाता है, पूरा पूरा बेस समेत वो पूरा वन बन जाता है, ठीक है। चलिए अब कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं, यहाँ आपसे एक चीज कह रहा है थिंक विच इज ग्रेटर, इनमें से कौन सा ग्रेटर है। तो आपको यहाँ कह रहा है फाइव की पावर टू इंटू में थ्री ग्रेटर है या फाइव की पावर टू अपॉन की होल पावर थ्री ग्रेटर है। देखो ये आपके पास हो जाएगा यहाँ पर ट्वेंटी फाइव इंटू थ्री, जिसको आप लिख सकते हो यहाँ सेवेंटी फाइव, क्योंकि फाइव की पावर टू मतलब फाइव को टू टाइम्स मल्टीप्लाई करना, तो फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव इंटू में थ्री, ठीक है ना, सेवेंटी फाइव। अब यहाँ है पार के ऊपर पार, तो फाइव की पावर सिक्स, फाइव को सिक्स टाइम्स मल्टीप्लाई करना, तो ऑब्वियसली बात है यही ग्रेटर होगा फाइव बाई सिक्स, तो five by six is greater, ठीक है। चलिए अब यहाँ क्या कह रहा है, simplify and express each of the following in exponential form. आपको क्या करना है, इन्हें एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिखना है। एग्जाम्पल दे रखे हैं, मतलब पार के फॉर्म में लिखना है, एक्सपोनेंशियल फॉर्म का मतलब यही होता है। फर्स्ट आपके पास कह रहा है पी की पावर थ्री और पी की पावर टू है, आप देख लो बेस सेम है, बीच में मल्टीप्लाई है, तो पार्ट्स क्या हो जाएंगी, ऐड हो जाएंगी। तो मैं लिख सकती हूँ पी की power three plus two is equal to P की पावर फाइव आ गया, ठीक है। फिर यहाँ पर क्या कह रहे हैं, ट्वेंटी की पावर फिफ्टीन डिवाइडेड बाय ट्वेंटी की पावर थर्टीन, फिर बेस सेम है लेकिन बीच में डिवाइड का साइन है, तो पावर्स क्या हो जाएंगी, माइनस हो जाएंगी, ट्वेंटी की पावर फिफ्टीन माइनस थर्टीन हो जाएगा, तो यहाँ आ जाएगा ट्वेंटी की पावर टू।
ठीक है, उसके बाद यहाँ कह रहे हैं कि सिक्स की पावर टू की होल पावर टेन, तो पार के ऊपर पार है तो क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो सिक्स की पावर टू इंटू में टेन हो जाएगा, तो आंसर आ जाएगा सिक्स की पावर ट्वेंटी। ठीक है, फिर यहाँ कह रहा है ए की पावर टू इंटू में टी की पावर टू, पार तो सेम है लेकिन बेस अलग है, तो कोई बात नहीं, बेस को एक साथ लिख लेते हैं एक बार एक ब्रैकेट में और पार को ये, तो ये आ जाएगा ए टी इसकी पूरे होल की पावर टू। ठीक है, फिर है टू की power five, five divided by B की पावर फाइव, सेम वही बेस अलग है लेकिन पार सेम है, तो बेस को एक ब्रैकेट में रख लो और पार को एक ही बार लगा दो। ठीक है, अब यहाँ पर देखते हैं, कह रहा है माइनस फोर की पावर हंड्रेड मल्टीप्लाई माइनस फोर की पावर ट्वेंटी, तो देखो बेस सेम है, फिर वही कंसेप्ट दोबारा आ गए हैं, बेस सेम है तो पार को क्या कर देते हैं, प्लस कर देते हैं, तो कितना आ जाएगा, माइनस फोर की पावर कितनी आ जाएगी, वन ट्वेंटी। ठीक है, अब यहाँ है सेवन की power thirteen divided by seven की पावर टेन, सेम वही आप देख लो बीच में डिवाइड है तो पावर्स क्या हो जाएंगी, माइनस हो जाएंगी क्योंकि बेस सेम है यहाँ पर, तो सेवन की पावर थ्री आ जाएगा। ठीक है, फिर सेवन की पावर फिफ्टी इंटू में टू है, फिफ्टी इंटू में टू करेंगे क्योंकि पार के ऊपर पार है तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो सेवन की पावर कितना आ जाएगा, हंड्रेड आ जाएगा। ठीक है, माइनस टू की पावर फोर मल्टीप्लाई माइनस थ्री की पावर फोर है, तो यहाँ पावर सेम है बट बेस अलग है, तो ऐसा करते हैं पार बेस को एक ब्रैकेट में रखते हैं और पार लगा देते हैं, माइनस से माइनस कट चुका है तो थ्री बाय फोर की पावर कितना आ जाएगा, यहाँ पर टू आ जाएगा, फोर आ जाएगा। ठीक है, लास्ट है फाइव की power six divided by minus two की पावर सिक्स, ये पार्ट मैं आप लोगों के लिए छोड़ दूँ, ये आप मुझे होमवर्क में बताना कि इसका क्या आंसर आया। एक पार्ट तो आप बता ही सकते हो, हमने ऊपर वाला किया है, सेम उसी के जैसा है नीचे वाला ही, तो चलिए जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए कि लास्ट वाले का क्या आंसर आया। ठीक है, इसी के साथ हमारी ये वर्कशीट यहाँ पर कंप्लीट हो जाती है, वर्कशीट नंबर 17। अब वर्कशीट नंबर 18 जो है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.